सलमान खान, कैटरीना कैफ और Emraan Hashmi starrer Tiger three full पैसा वसूल फ़िल्म है। फ़िल्म में शाहरुख खान, सलमान खान का एक्शन सीक्वेंस फ़िल्म की जान है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सलमान खान की much awaited film Tiger three सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है। अगर आपको भी जानना है कि tiger 3 फ़िल्म कैसी गई है, इस फ़िल्म में ऐसी क्या क्या खास बातें हैं, तो मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप सभी तक पहुँच सके। दोस्तों, बात करें इस फिल्म के कहानी की तो tiger 3 भी पुराने दो फिल्मों के ढर्रे पर चलती है, जहाँ पर रॉ एजेंट टाइगर यानी कि सलमान खान और आईएसआई एजेंट जोया यानी कि कैटरीना कैफ के पास एक नया मिशन है। इस बीच कुछ पुराने जख्म भी हैं जिससे जुड़ा है फिल्म का विलेन आतिश रहमान यानी कि इमरान हाशमी। आतिश आईएसआई का डिप्टी डायरेक्टर रह चुका है और उसे अपनी पत्नी शाहीन यानी कि रिद्धि डोगरा और उसकी कोख में पल रहे बच्चे की मौत का बदला लेना है। टाइगर इस बार अपने बेटे को आतिश से बचाने के लिए मैदान में उतरता है, जिसमें से ढेर सारा एक्शन ट्विस्ट और बढ़िया क्लाइमैक्स है। फिल्म में दमदार एक्शन, बढ़िया परफॉर्मेंस, बेहतरीन ट्विस्ट और शानदार स्क्रीन प्ले भी है और निर्देशक मनीष शर्मा ने कमाल का काम किया है। फिल्म की कहानी और प्लॉट थोड़े पेचीदा हैं और हर कुछ देर में एक ट्विस्ट आता रहता है। हालाँकि समस्या यह है कि फिल्म एक गति से नहीं चलती है। खास तौर पर फिल्म का पहले हाफ में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसे देखकर आँखें खुली रह जाएँ, लेकिन फिल्म का दूसरा हाफ काफ़ी अच्छा है, जहाँ पर कमाल के एक्शन सीक्वेंस हैं, कई सीटी मार मूवमेंट्स भी देखने को मिलते हैं। करीब डेढ़ घंटे बाद फिल्म खिंची हुई सी लगती है और जब तक शाहरुख खान की एंट्री नहीं होती है तब तक ऐसा लगता है कि फिल्म जल्दी ही ख़त्म हो जानी चाहिए। सलमान खान और शाहरुख खान का पंद्रह मिनट का एक्शन सीक्वेंस बेहद शानदार है और फिल्म का सबसे अच्छा सीन भी है। दोस्तों, अगर बात करें इस फिल्म के परफॉर्मेंस की तो जो स्वैग सलमान खान का 11 साल पहले एक था टाइगर में देखने को मिला था, वही जादू इस बार भी कायम है। अट्ठावन साल के सलमान खान कमाल करते दिखते हैं। कई बार ऐसा भी लगता है कि निर्देशक ने tiger 3 में सलमान की स्टार पावर का कम इस्तेमाल किया है, लेकिन एक्टर शिकायत का कोई मौका नहीं देते हैं और वो काफ़ी एफर्टलेस दिखते हैं। वहीं इस बार सलमान कैटरीना की केमिस्ट्री मिसिंग दिखती है, या ये भी कह सकते हैं कि इस बार राइटर्स ने कहानी को आगे ले जाने पर ज़्यादा फोकस किया है, ना कि जोया टाइगर की लव स्टोरी पर। फिल्म में इमरान हाशमी एक दमदार विलन बनकर निकलते हैं और उनकी बॉडी लैंग्वेज से लेकर आवाज़ तक सब कुछ परफेक्ट सा लगता है। सलमान इमरान के बीच एक्शन सीन्स कम है, लेकिन पूरे पैसे वसूल हैं। दोस्तों, इस फिल्म के स्क्रीन प्ले का क्रेडिट श्रीधर राघवन को जाता है, जिस पर अंकुर चौधरी के लिखे डायलॉग सोने पर सुहाने का काम करते हैं। फिल्म में कुछ वन लाइनर्स भी हैं जो लड़ाई के बीच में आपको गुदगुदाने का भी काम करेंगे। tiger 3 एक मासी और मसाला फिल्म है और इसे ज़रूर देखना चाहिए। हालाँकि ये मास्टरपीस नहीं है, लेकिन दो बड़े सुपरस्टार शाहरुख खान और सलमान खान आसानी से किसी भी फिल्म में देखने को नहीं मिलते हैं। फिल्म में दोनों के कड़क एक्शन सीक्वेंस जो एक आपको फुल मज़ा देंगे। वहीं फिल्म के आखिर में गाने के बाद एक बड़ा सरप्राइज़ है जो आपको मिस नहीं करना चाहिए। यह सरप्राइज़ कौन सा हो सकता है यह मैं आपको नहीं बताऊंगा। यह सरप्राइज़ आपको सिनेमाघरों में जाके खुद ब खुद देखना पड़ेगा। तो दोस्तों, यह था सलमान खान की फिल्म tiger 3 के ऊपर कुछ मेरा ओपिनियन जो मैंने आपके सामने रखा और इस फिल्म को मैं देना चाहूँगा फाइव में से 4.5 स्टार की रेटिंग। दोस्तों, अगर इस फिल्म का रिव्यू आपको अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और इस फिल्म का रिव्यू आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि बॉलीवुड मूवी की अपडेट सबसे पहले आप सभी तक पहुंच सके। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।